Hello students, welcome to the channel zerotoone. तो आज के इस video का टॉपिक जो है वो है Multiplication of Fractions. अब Multiplication of Fractions को हम दो सब टॉपिक के अंदर पढ़ सकते हैं, जिनमें से पहला है multiplication of a whole number to a fraction, मतलब एक Fraction को मल्टीप्लाई करो किसी Whole Number के साथ, ठीक है। और दूसरा जो टॉपिक है वो है Multiplication of two fractions, मतलब दो fractions का आपस में मल्टीप्लिकेशन कैसे करेंगे ये देखेंगे। तो जो मेन टॉपिक है इस पूरे video का वो नीचे वाला है, दूसरा multiplication of two fractions. Whole number के साथ तो मल्टीप्लिकेशन इजी है और fractions के साथ भी इजी है, पर जो मेन टॉपिक है वो है Multiplication of two fractions, ठीक है। तो फिर चलिए वन बाई वन देखते हैं। तो पहला है multiplication of a whole number to a fraction, मतलब वही कि किसी Whole Number का मल्टीप्लाई करो Fraction के साथ। तो देखो सीधे एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल वन में क्या कर रहे हैं हम, मल्टीप्लाई कर रहे हैं फोर और वन बाई सेवन का। तो जिसमें फोर है वो क्या है, एक Whole Number है, और वन बाई सेवन क्या है, एक Fraction है। तो कैसे करेंगे, फोर लिख लो, वन बाई सेवन लिख लो, मल्टीप्लाई करना है ना तो बीच में मल्टीप्लाई लगा दो। तो अब जैसे हम सिंपली मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे मान लो कि यहाँ एक फाइव होता है, वन बाई सेवन नहीं होता तो फाइव होता, तो हम फोर और फाइव का मल्टीप्लाई करते हैं तो फोर फाइव ट्वेंटी, तो यहाँ ट्वेंटी लिख देते। तो सिंपली हम क्या करेंगे, हम इस नंबर को ना फोर को इस न्यूमरेटर के साथ इंटू कर देंगे, यानी कि मल्टीप्लाई कर देंगे। तो फोर इंटू वन फोर और नीचे डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर। तो ये सिंपल सा था, मतलब जो हमारा Whole Number है उसको न्यूमरेटर के साथ मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। अब दूसरा एग्जांपल देखते हैं, इसमें क्या करना है, मल्टीप्लाई फाइव एंड टू बाई फिफ्टीन। तो हमने फाइव का फाइव लिखा, मल्टीप्लाई लगाया बीच में, और टू बाई फिफ्टीन का टू बाई फिफ्टीन ये लिख दिया। अब देखो यहाँ पे हम कर तो ये भी सकते थे कि फाइव का मल्टीप्लाई कर दो टू से और नीचे फिफ्टीन का फिफ्टीन लिख दे, मतलब फाइव टू जा टेन अपॉन फिफ्टीन। पर हम ये नहीं कर रहे होंगे, हम पहले क्या करेंगे, हम पहले यहाँ पे सिंप्लीफाई कर रहे होंगे पहले, अगर सिंप्लीफाई होने की पॉसिबिलिटी है तो। तो सिंप्लीफाई करने से क्या हो जाएगा कि हमारा जो Fraction है बाद में अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो बड़ा हो जाएगा, यानी कि फाइव टू जा टेन अपॉन फिफ्टीन होगा। तो टेन अपॉन फिफ्टीन को सिंप्लीफाई करना थोड़ा डिफिकल्ट है। फाइव अपॉन फिफ्टीन यहाँ पे डायरेक्ट कट रहा है, हमको दिख रहा है, इसलिए हम इसको काट देंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो फाइव वन जा फाइव और फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो यहाँ थ्री बचा यहाँ पे और टू ये बचा, और यहाँ पे क्या बचेगा वन, तो ये वन का वन लिखा, टू का टू लिख दिया, और यहाँ कितना बचा थ्री, तो ये थ्री लिख दिया। तो अब मल्टीप्लाई करना आसान हो गया ना, टू वन जा टू और थ्री का थ्री। देखो अभी ये छोटा नंबर था यहाँ पे, तो आप लोग को लग सकता है कि सर फाइव टू जा टेन अपॉन फिफ्टीन, उसको सिंप्लीफाई करना भी तो आसान था, पर अगर ये बड़ा नंबर होता तो आपको दिक्कत दे सकता है। तो हम क्या कर रहे होंगे, पहले पहले अगर सिंप्लीफाई हो रहा होगा, कट रहे होंगे नंबर, तो हम उनको पहले सिंप्लीफाई कर लेंगे, उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखना हमेशा।
अगर आपको सिंप्लीफाई करना नहीं आता कि ये कैसे काट दिया मैंने, क्या किया है, तो आप simplification वाली video देख लेना जाके, छोटी सी video है और simplification को पूरा अच्छे से समझाया है, ठीक है। आई बटन पे आपको लिंक दिख रहा होगा video का, या फिर यहाँ नहीं दिख रहा हो तो डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, आपको video की लिंक मिल जाएगी और आप video देख लेना, ठीक है। तो ये हमने दो एग्जाम्पल देख लिए, मल्टीप्लिकेशन करा हमने इसमें Whole Number का Fraction के साथ। अब तीसरा एग्जाम्पल देखो, multiply one with one by seven. तो हमें पता है कि किसी भी नंबर के साथ वन का मल्टीप्लाई करते तो वही नंबर आता है। तो अगर हम दो नंबर का मल्टीप्लाई करते हैं, वही रूल यहाँ पे Fraction और मल्टीप्लाई के साथ, मतलब Fraction और Whole Number के मल्टीप्लिकेशन के साथ एप्लीकेबल है। तो यही चीज़ बताने के लिए यहाँ पे ये वाला एग्जाम्पल रखा है। तो one into one by seven क्या हो जाएगा, one into one by seven ही रहेगा और वन बाई सेवन उसका आंसर रहेगा, ठीक है। और दूसरा रूल क्या था कि हम किसी नंबर के साथ जीरो का मल्टीप्लाई करते हैं तो वो आंसर ओवरऑल क्या रहता है, जीरो ही रहता है। तो Fraction में भी अगर आप जीरो का मल्टीप्लाई करोगे तो ओवरऑल आंसर जीरो ही आने वाला है, ठीक है। तो अब देखो ये example five, multiply four and three by eighteen. अब इसके आगे I am P लिखा है तो इसमें कुछ खास है, आप ध्यान से देखना। तो क्या कर रहे हैं हम, फोर का फोर लिखा, थ्री बाई एटीन का थ्री बाई एटीन लिख दिया और मल्टीप्लाई कर दिया, बीच में मल्टीप्लाई लगा दिया। तो क्या करेंगे, इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई कर दो, तो फोर थ्री जा ट्वेल्व और नीचे एटीन आ गया। अब हम देख रहे हैं कि ट्वेल्व और एटीन है, हमने किस नंबर से इसको सिंप्लीफाई किया है कि टू बाई थ्री आया है तो सिक्स से काटा है, सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्स थ्री जा एटीन, तो सिक्स से काट दिया तो टू बाई थ्री आ गया। पर ध्यान से देखो, हम इसको टू से भी काट सकते थे और थ्री से भी काट सकते थे। तो अब आप एक चीज़ यहाँ पे देख रहे हो, इस सवाल को सॉल्व करते टाइम मैंने एक चीज़ थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है। देखो आंसर सही है, पर थोड़ी गड़बड़ क्या करी है, गड़बड़ ये करी है कि हमने अभी देखा था कि सिंप्लीफाई बिफोर मल्टीप्लाई करना है, मतलब इन दोनों को मल्टीप्लाई करने से पहले हमको सिंप्लीफाई करना था, जिससे कि ये काटना हमारे लिए बाद में हेडेक ना बने, है ना। अब देखो यहाँ फिर से छोटा नंबर है ट्वेल्व और एटीन, इसलिए ये इजीली कट गए। लेकिन सोचो यहाँ पे थर्टी होता और यहाँ पे वन एटी होता नीचे, तो फोर इंटू थर्टी हो जाता वन ट्वेंटी और ये वन एटी, तो फिर काटना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता। तो हम इससे बचने के लिए क्या करेंगे, हम यहीं पे पहले ही इसको सिंप्लीफाई कर रहे होंगे काट के। देखो एक तो थ्री वन जा थ्री और थ्री सिक्स जा एटीन, तो यहाँ सिक्स आता, और फिर टू से टू टू जा फोर और टू थ्री या सिक्स, तो ओवरऑल टू बाई थ्री ही आता, पर पार्ट्स में सिंप्लीफाई करना आसान है, ठीक है। तो फिर से याद ला रहा हूँ, हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई बिफोर मल्टीप्लाई, ठीक है। अब चलते हैं आगे, मल्टीप्लिकेशन ऑफ टू Fraction, ये सबसे आसान है और बढ़िया भी है, यही चीज़ मेन टॉपिक है इस इस वाले वीडियो का, ठीक है। तो इसमें मल्टीप्लाई कर रहे हैं वन बाई टू और टू बाई सेवन को, तो वन बाई टू लिखा, टू बाई सेवन लिखा, मल्टीप्लाई लगा दिया। अब हम क्या देखेंगे, क्या सिंप्लीफाई हो रहा है, हो रहा है, ये टू टू से कट जा रहा है, तो वन बाई सेवन। अब देखो मल्टीप्लाई करने की हमको जरूरत ही नहीं पड़ी, वरना हम पहले टू इंटू वन टू करते, फिर टू इंटू सेवन फोर्टीन करते, मल्टीप्लाई कर लेते, उसके बाद फिर काटते तो फिर वन बाई सेवन ही आता। तो हम क्यों करें मल्टीप्लाई फिर डिवाइड करें, इससे अच्छा पहले ही इनको काट दो, तो मल्टीप्लाई करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, है ना। तो ये फ़ायदा है simplification का मल्टीप्लाई करने से पहले। simplification नहीं आता है तो पहले simplification सीखो, फिर इस वीडियो को कंटिन्यू करना, यानी कि मल्टीप्लाई सीखना fractions का। ओके, दूसरा एग्जाम्पल देखो, multiply twenty two upon five and two by fifteen. तो लिख दिए हमने वही नंबर और बीच में लगा दिया मल्टीप्लाई। तो अब देखो क्या यहाँ पे कुछ कट रहा है, टू से फाइव कटेगा नहीं कटेगा, टू से फिफ्टीन कटेगा नहीं कटेगा। सिमिलरली ट्वेंटी टू से फिफ्टीन नहीं कट रहा और ट्वेंटी टू और फाइव किसी के कॉमन टेबल में नहीं आते हैं। तो हम क्या करेंगे, ऊपर का ऊपर मल्टीप्लाई, नीचे का नीचे मल्टीप्लाई। तो ये कर दिया ट्वेंटी टू इंटू टू और फाइव इंटू फिफ्टीन, तो फोर्टी फोर आया, सेवेंटी फाइव आया। तो ये हमारा रिक्वायर्ड फ्रैक्शन आ गया। तो आशा करता हूँ कि यार आपको मल्टीप्लिकेशन के दोनों चीज़ें समझ में आ गई होंगी, टू fractions का मल्टीप्लाई कैसे करना है और किसी नंबर का मल्टीप्लाई फ्रैक्शन में कैसे करना है, ठीक है। तो आज का ये वीडियो शॉर्ट था, ठीक है, एक छोटा सा कंसेप्ट था जो क्लियर करना था। तो आई होप कि तुम्हें अच्छे समझ में आया हो। अगर वीडियो अच्छी लगी है, कंसेप्ट समझ में आया तो लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना, ठीक है। तो चलते हैं फिर, तब तक के लिए मिलते हैं फिर किसी अगले वीडियो में। Thank you so much for watching this video.